नमस्कार प्रिय मित्रों, आप सभी का हमारे चैनल Beautiful World में बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानकारी लेकर आए हैं कि अगर कोई व्यक्ति सपने में गंगा आरती होते हुए देखता है या फिर गंगा आरती करता है तो यह सपना व्यक्ति को किन बातों का संकेत देता है। वीडियो को आगे शुरू करने से पहले मेरी आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अपने सपनों का बिल्कुल सही मतलब जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में गंगा आरती होते हुए देखना या फिर गंगा आरती करना बहुत ही शुभ फल देने वाला सपना माना जाता है। यह सपना गंगा माता की आपके ऊपर कृपा और आशीर्वाद के होने का संकेत देता है। जो भी व्यक्ति यह सपना देखता है उस व्यक्ति का सौभाग्य बढ़ता है और व्यक्ति के जीवन में अच्छे बदलाव आते हैं। व्यक्ति का मन पवित्र और प्रसन्न होता है। सपने में गंगा आरती होते हुए देखना आपकी किसी मनोकामना के जल्दी ही पूरा होने का संकेत देता है। इसके साथ ही यह सपना इस बात को भी बताता है कि आपके द्वारा किए गए सत्कर्मों के कारण आपको आपके पापों से मुक्ति मिलने का समय आ गया है। जो भी व्यक्ति यह सपना देखता है उस व्यक्ति को आने वाले समय में धन का लाभ होता है, व्यक्ति के जीवन में खुशियों का आगमन होता है और व्यक्ति का आने वाला समय अच्छा होता है। तो यह होता है सपने में गंगा आरती देखने या फिर गंगा जी की आरती करने का मतलब। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने सपनों का बिल्कुल सही मतलब जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपका कोई ऐसा सपना है जिसका मतलब आप जानना चाहते हैं तो आप अपना सपना हमारे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हम वीडियो के माध्यम से आपको आपके सपने का मतलब बताने की पूरी कोशिश करेंगे। धन्यवाद।